दोस्तों, स्वागत है आपका आज की हमारी इस वीडियो में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम हमारे एयरक्राफ्ट के लिए जो नए जेट इंजन्स होने हैं उनके बारे में, जो नई अपडेट्स हैं उनके बारे में बात करेंगे। हमें ये रिक्वेस्ट की गई थी कि नए इंजन अपडेट्स के ऊपर वीडियो बनाई जाए, तो हम आज इस वीडियो में सारी नई अपडेट्स के बारे में बात करेंगे। दोस्तों, हमारे देश को अगले कुछ सालों में 300 से ज़्यादा नए जेट इंजन्स की ज़रूरत है, तो इसीलिए हम एक नया इंजन डेवलप करना चाहते हैं, जिसके लिए कुछ देशों के साथ बातचीत भी चल रही है और कुछ नई अपडेट्स भी आई हैं। अभी जो सबसे ज़्यादा नई अपडेट है उसमें यह है कि भारत अब चाहता है कि एक नया 125 के एन thrust वाला इंजन हो, जो कि हमारे सुखोई 30 एम के फाइटर एयरक्राफ्ट में भी इस्तेमाल किया जा सके और A M C A fighter jet में भी इस्तेमाल किया जा सके। हम जो इंजन डेवलप करने वाले हैं उसी इंजन से ड्राइव कर कर हम अलग-अलग इंजन्स या अलग-अलग thrust वाले और अलग-अलग रिक्वायरमेंट को केटर करने वाले इंजन्स बना सकते हैं, जो कि हमारे सभी नए इंडिजिनस एयरक्राफ्ट प्रोजेक्ट्स में लगाए जा सकते हैं। भारत का जो A M C A fifth generation fighter jet है उसे एक ऐसे इंजन की ज़रूरत है जिससे कि 110 के एन का वेट thrust हो और 75 के एन का ड्राई thrust हो। लेकिन अभी ऐसा लग रहा है कि डी आर डी ओ और ए डी ए ने ये डिसाइड कर लिया है कि वो अब एक 125 के एन के वेट thrust वाले इंजन को चाहते हैं, जो कि एक 25 टन के amca और एक 26 टन के twin engine deck based fighter aircraft programme दोनों को पावर कर सकेगा और फ्यूचर में सुखोई 30 mki fighter aircraft की अपग्रेड्स में भी काम आ सकेगा। इस 125 के एन के jet engine की डेवलपमेंट हमेशा से ही डी आर डी ओ और ए डी ए के माइंड में थी, क्योंकि इस इंजन के साथ वो अपने सभी फ्यूचर प्रोजेक्ट्स की पावर रिक्वायरमेंट्स को पूरा कर सकेंगे, जिनमें A M C A twin engine deck based fighter aircraft और फ्यूचर में सिक्स जनरेशन फाइटर प्लेटफॉर्म भी होगा। क्योंकि अभी जो 110 के एन का इंजन हम अगर amca के लिए डेवलप करते हैं तो वो शायद amca के लिए बहुत अच्छी ऑप्शन हो, लेकिन अगर हम फ्यूचर को देखें और amca में अगर हम नई टेक-, नई जनरेशन की टेक्नोलॉजीज़ जैसे कि डायरेक्टेड एनर्जी यानी कि लेज़र टेक्नोलॉजी की बात करें तो उसके लिए शायद वो कम पड़े। तो इसीलिए एक 125 के एन का jet engine डेवलप करना बहुत अच्छी ऑप्शन है। जो भी डायरेक्टेड एनर्जी टेक्नोलॉजी है यानी कि लेज़र टेक्नोलॉजी है वो अभी भी डेवलप हो रही है, लेकिन इसकी जो पावर रिक्वायरमेंट है वो बहुत ज़्यादा है। अभी जो लेज़र टेक्नोलॉजीज डेवलप की जा रही हैं वो इतनी केपेबल हैं कि वो छोटे रॉकेट्स, अनमैन्ड एरियल व्हीकल्स, छोटी attack boats, light weight ground vehicles को ख़त्म कर सकती हैं या उन्हें डिसेबल कर सकती हैं। लेकिन इनको पावर करने के लिए भी जो एनर्जी रिक्वायरमेंट चाहिए वो बहुत ज़्यादा है। लेकिन अगर हम एक ऐसा सिस्टम चाहते हैं जो कि सरफेस टू एयर या एयर टू एयर मिसाइल्स को ज़्यादा स्पीड पर चलने वाली मिसाइल्स को भी रोक सके, तो इसके लिए जो एनर्जी रिक्वायरमेंट होगी वो इतनी ज़्यादा होगी कि अभी के इंजन उस रिक्वायरमेंट को पूरा नहीं कर पाएंगे। और इसीलिए अगर फ्यूचर में हम एक एयरबोर्न लेज़र वेपन को इस्तेमाल करना चाहते हैं तो उसे सोचकर और उसे ध्यान में रखकर हमें अभी से काम करना होगा और एक ऐसे एक और एक ऐसे इंजन की ज़रूरत होगी जो इतनी पावर जनरेट कर सके। अभी के जो हाई पावर लेज़र वेपन्स हैं वो काफ़ी भारी हैं और उनकी एनर्जी रिक्वायरमेंट भी ज़्यादा है, लेकिन फ्यूचर में ये टेक्नोलॉजी ज़रूर इवॉल्व होगी और एक ऐसा टाइम आएगा जब पॉडेड लेज़र वेपन्स एयरक्राफ्ट में लगाए जा सकेंगे और तब हमारे एयरबोर्न प्लेटफॉर्म फ्यूचर रेडी होने चाहिए और हमारे इंजन इतने पावरफुल होने चाहिए कि वो इतनी इलेक्ट्रिसिटी जनरेट कर सकें या इतनी पावर जनरेट कर सकें। और इसके बाद हम Sukhoi 30 M K fighter aircraft को भी रिप्लेस करना चाहेंगे या उसे अपग्रेड करना चाहेंगे। और यहाँ पर Sukhoi 30 M K fighter aircraft को अपग्रेड करने की बात आती है तो एक 125 के एन के thrust वाला इंजन उसके लिए भी बहुत अच्छी ऑफर है। और अभी अगर हम बात करें तो अभी फ़िलहाल तो हम सिक्स जनरेशन फाइटर प्लेन्स के बारे में बात नहीं कर रहे हैं, लेकिन ये 2030-40 तक रियलिटी हो जाएगी क्योंकि यूएस ने पहले से ही इसके ऊपर काम करना शुरू कर दिया है और फ्यूचर में इंडियन एयरफोर्स भी इनके ऊपर फोकस करना चाहेगी। और जैसा कि हमने पहले भी वीडियोस में बात किया है की है कि जो amca का मार्क टू वेरिएंट होगा जो कि 5.5 जनरेशन का होने वाला है, उसमें ऐसी टेक्नोलॉजीज लगी होंगी जिन्हें कि हम काफ़ी हद तक सिक्स जनरेशन टेक्नोलॉजीज कह सकते हैं। तो उन टेक्नोलॉजीज़ को भी पावर देने के लिए हमें एक पावरफुल इंजन की ज़रूरत है और इसके साथ ही यही इंजन हमारे तेजस मार्क टू प्रोग्राम में भी इस्तेमाल किया जा सकेगा और twin engine deck based fighter aircraft में भी इस्तेमाल किया जा सकेगा। और इसके साथ ही अगर हम बात करें कि ये तो सही है कि ऐसी रिक्वायरमेंट हमारी है और हम ऐसा काम करना चाहते हैं, लेकिन ये काम किया कैसे जाएगा। ऐसी खबरें आई हैं कि जी टी आर ई और साफरान के बीच 110 के एन के पावर वाले इंजन की बातचीत चल रही है, जिसे कि 125 के एन का भी बनाया जा सकता है। फ्रेंच कंपनी साफरान जो कि राफेल फाइटर एयरक्राफ्ट के लिए इंजन बनाती है, वो हमारी गैस टरबाइन रिसर्च एस्टेब्लिशमेंट के साथ बातचीत कर रही है। जी टी आर ई वो कंपनी है जो कि कावेरी इंजन के ऊपर काम कर रही थी और इसी कावेरी इंजन को ठीक करने के लिए साफरान ने पहले भी ऑफर दी थी कि उसमें एम एटी एट इंजन का कोर इस्तेमाल कर कर आप अपने इंजन को बना सकते हैं, लेकिन बाद में उनके साथ डील फाइनल नहीं हो सकी क्योंकि साफरान की तरफ से जो कॉस्ट मांगी जा रही थी वो काफ़ी ज़्यादा थी।
और इसके साथ ही रोल्स रॉयस के साथ भी इन इंजन्स को लेकर बातचीत चल रही थी, लेकिन उसके बारे में अभी कोई भी अपडेट नहीं आई है। लेकिन इसके साथ ही ये भी अपडेट आई है कि रोल्स रॉयस केल कंपनी के साथ मिलकर टर्किश फाइटर जेट के लिए इंजन बना रही है। यूके की जो इंजन मेकर रोल्स रॉयस है और इंजन मेकिंग में एक बहुत बड़ा नाम है, उन्होंने टर्किश कंपनी केल के साथ काम करना शुरू कर दिया है, जो कि उनके पहले इंडिजिनस फाइटर एयरक्राफ्ट TFX के लिए एक इंजन बनाएगा। ऐसा काम करने के लिए टर्की और रोल्स रॉयस एक नई इंजन, एक नई कंपनी बनाएंगे जिसका नाम TAC होगा, जो कि रोल्स रॉयस और केल का एक जॉइंट वेंचर होगा। इसमें 51% जो हिस्सेदारी होगी वो केल कंपनी की होगी। इससे पहले भी रोल्स रॉयस के साथ इन इंजन्स को लेकर बातचीत हुई थी, लेकिन वो आगे नहीं बढ़ पाई थी। लेकिन एक बार फिर से अब इन इंजन पार्टनरशिप के ऊपर काम शुरू हो गया है। ऐसी ही ऑफर रोल्स रॉयस ने हमें भी दी थी, लेकिन उसके बारे में बाद में कोई नई ठोस अपडेट नहीं आई है। और अभी ऐसा लग रहा है कि जो भी काम चल रहा है वो साफरान के साथ ही चल रहा है और साफरान के साथ मिलकर ही अभी 125 kn के thrust वाला इंजन बनाया जा सकता है। जो इंजन हमें चाहिए उनके साथ ये भी प्रॉब्लम है कि जो इंजन होना चाहिए वो भारत की कंडीशंस के हिसाब से होना चाहिए, क्योंकि जो इंडियन हॉट ह्यूमिड कंडीशंस हैं उनमें काम करने के वक्त एयरक्राफ्ट के इंजन्स के ऊपर काफ़ी असर पड़ता है। और जो हमारी रिक्वायरमेंट के साथ के हिसाब से इंजन बनाया जाएगा तो उनमें इंडियन कंडीशन में काम करने में जो thrust लॉस होता था वो भी नहीं होगा और ये हमारे लिए बहुत अच्छी ऑप्शन होगी। तो अभी तक जो अपडेट्स आई हैं उससे ये लगता है कि हम जो भी इंजन्स के ऊपर काम कर रहे हैं वो हमारी फ्यूचर रिक्वायरमेंट को ध्यान में रखकर किया जा रहा है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो आप इसको जरूर लाइक और शेयर करें। Thanks for watching this video. जय हिंद, जय भारत।